नमस्कार दोस्तों, Shree Knitting में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, आज ये थ्री कलर का Pattern मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी। ये देखिए, बहुत ही सुंदर Pattern है, बहुत ही इजी है बनाना। इस वाले Pattern को आप किसी भी तीन कलर का कॉम्बिनेशन करके बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमें इसमें फंदे डालने हैं थ्री के मल्टीप्लाई, और ये तीन कलर में बनता है। पहले टू रो इसमें व्हाइट कलर की बनेगी, फिर टू रो दोनों व्हाइट और ब्लैक दोनों की, फिर टू रो व्हाइट की, फिर फोर रो ये रेड कलर की। तो ये हमारी टेन रो होगी। टेन रो ये हमें इसमें बार बार रिपीट करनी है और ये हमारा पूरा Pattern बनके तैयार हो जाएगा। मैं आपको यहीं से ही बताती हूँ ये हमें कैसे बनाना है। स्टार्टिंग से सबसे पहले आप इसमें फंदे डाल लें, बॉर्डर बना लें और फिर यहाँ से जैसे मैं बताऊंगी इसी तरह आप बनाना स्टार्ट करें। सबसे पहले बेस कलर से ही आप टू रो इसमें फर्स्ट और सेकंड रो सीधी और उल्टी बना ले, सिंपल बिल्कुल। फर्स्ट रो सीधी, ये पूरी रो हमें सिंपल बनानी है बेस कलर से। व्हाइट कलर है हमारा इसमें बेस कलर, तो मैं इसको बना लेती हूँ। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको मेरी हर नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे। ये देखिए, फर्स्ट रो कंप्लीट होगी। अब सेकंड रो रॉन्ग साइड, इसको हम पूरी उल्टी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये वाइट कलर से ही बनानी है और इसको हम पूरा उल्टा उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए, सेकंड रो भी हमने कंप्लीट कर ली। अब third row right side, third row में अब हम इसमें ब्लैक कलर ऐड करेंगे। जो सेकंड कलर है हमारा ये ब्लैक कलर है। अब देखिए कैसे बनानी है। सबसे पहले दो फंदे हम व्हाइट कलर से बनाएंगे, जो बेस कलर है उससे, एक दो। अब तीन फंदे ब्लैक कलर से बनाएंगे, एक दो तीन। अब तीन फंदे व्हाइट। अब फिर आगे पूरी रो में हमें तीन व्हाइट और तीन ब्लैक बनाते जाना है, एक दो तीन, फिर तीन ब्लैक। इसी तरीके से ये पूरी रो हम कंप्लीट कर लेंगे।
ये लास्ट में एक फंदा बच गया, ये हम वाइट बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रो हमारी कंप्लीट होगी। अब fourth row wrong side. Fourth row में जो हमने राइट साइड से फंदे जिस कलर के बनाए हैं उनको उसी कलर से उल्टा बुन लेंगे। ये वाइट वाला वाइट कलर से और ब्लैक वाला ब्लैक कलर से उल्टा। फिर ये वाइट वाइट से ही बनाएँगे। इसी तरीके से इस रो को भी हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फोर्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। अब फिफ्थ रो फिफ्थ रो हम पूरी बेस कलर से सीधी बनाएँगे, वाइट कलर से ही। ये टू रो हमारी यहाँ पे सिंपल बनेगी, फिफ्थ और सिक्स। ये फिफ्थ रो हमारी सीधी बनेगी और सिक्स रो रॉन्ग साइड से उल्टी। ये दोनों रो मैं बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको बनाकर। ये देखिए फिफ्थ और सिक्स्थ रो मैंने दोनों कंप्लीट कर ली सीधी और उल्टी बनाकर। अब है हमारी सेवन्थ रो। सेवन्थ रो में अब हम थर्ड कलर ऐड करेंगे। ये रेड कलर है हमारा थर्ड कलर, तो ये सेवन्थ रो हमारी थर्ड कलर से ही बनेगी। इसमें देखिए हमें क्या करना है, जो ये तीन फंदे हैं हमारे ब्लैक फंदों के ऊपर के, इनमें से बीच वाला फंदा हमें हर बार स्लिप करना है। जो ये तीन फंदे ब्लैक वाले बने थे इनमें से बीच का, और बाकी फंदे सभी हमें रेड बनाने हैं सीधे।
यहाँ हमारे स्टार्टिंग में एक, दो, तीन तीन फंदे रेड बनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप होगा। ये ध्यान रखना कि ये ब्लैक वाले फंदे जिस पर बने हैं, उनमें से बीच वाला हमें स्लिप करना है। अब हमें पाँच फंदे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर एक फंदा स्लिप करना है। आगे ऐसे ही करते जाएँगे, पाँच फंदे बनाएँगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे इस तरह। इसी तरीके से ये सेवन्थ रो बना लेंगे हम। ये लास्ट में दो फंदे हमारे, इन दोनों को भी हम सीधे ही बना लेंगे। ये सेवन्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। अब एट्थ रो रॉन्ग साइड, इसमें जो फंदे हमने राइट साइड से बुने हैं वही बुनने हैं सीधे, और जो स्लिप किए हैं उनको स्लिप करना है। रेड वाले फंदे हम सीधे ही बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे और व्हाइट वाला फंदा स्लिप कर लेंगे जो हमने पहले भी स्लिप किया था। फिर धागा पीछे करके रेड वाले सीधे बना लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करके व्हाइट वाला स्लिप कर लेंगे। इसी तरीके से ये एट्थ रो भी हम बना लेंगे। ये एट्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। अब नाइन्थ रो राइट साइड, ये भी सेम ऐसे ही बनेगी। जो फंदे बनाए हैं उनको ही बनाने हैं सीधे, और जो स्लिप किए हैं उनको स्लिप करेंगे। रेड वाले फंदे सीधे बुन लेंगे और ये वाइट वाला स्लिप कर लेंगे। फिर रेड वाले सीधे बना लेंगे और ये वाइट वाला स्लिप कर लेंगे। इस रो को भी हम इसी तरह कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए, नाइन्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। अब टेंथ रो रॉन्ग साइड, इसको भी ऐसे ही बनाएँगे सेम। जो फंदे बनाए हैं वो ही बनाने हैं सीधे, और जो स्लिप किया है फंदा वाइट वाला उसको स्लिप करना है। रेड वालों को बुन लेंगे, धागा अपनी साइड करके वाइट वाला स्लिप कर लेंगे। फिर धागा पीछे करके रेड वाले फंदे सीधे बुन लेंगे। ये टेंथ रो है हमारी, लास्ट रो है इस पैटर्न की। फिर धागा अपनी साइड करके वाइट वाला स्लिप कर लेंगे। इसी तरीके से इस रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए टेंथ रो हमारी कंप्लीट होगी और ये हमारा पैटर्न बनके आ गया। इन टेन रो को ही हमें बार बार रिपीट करते जाना है और हमारा ये पूरा प्रोजेक्ट बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर बनके आता है और ये वाला पैटर्न बच्चों के कपड़ों में तो बहुत ही सुंदर बन के आएगा। आप इस वाले पैटर्न को अपने बच्चों के कपड़ों में एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक व कमेंट करें और मेरी नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.